तो फ्रेंड्स, जैसा आपको कल बताया गया था कि इन्फ्लेशन ज़्यादा आया, सीपीआई डाटा ज़्यादा है और मार्केट के गिरने के चांसेस है, तो वही हुआ, मार्केट गिरी ज़ोर से। और ये भी बताया था कि 200 एमए की ओर जाएगी, तो वो गई। निफ्टी और बैंक निफ्टी में 200 एमए भी हिट हुए और finnifty 23,280 के नीचे पेन क्रिएट हुआ, जैसे समझाया गया था बिल्कुल वैसे ही हुआ। उसके अलावा अगर हम आए मिड कैप निफ्टी में, तो मिड कैप निफ्टी में भी ये बताया था कि 12,400 380 के नीचे पेन क्रिएट ही है, तो वो बिल्कुल फ्री फॉल में मार्केट गिरती हुई नजर आई। तो इस तरह से हमारी कोशिश होती है कि आपको रोज़ के रोज़ एक दिन पहले ही बता दें कि मार्केट में कल क्या होने वाला। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री TELEGRAM CHANNEL का लिंक दिया उसे जरूर क्लिक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। और इसके अलावा जो डीमैट अकाउंट के लिए जो लिंक दिया है एंजल वन का, उसको ज्वाइन कीजिए और ट्रेडिंग को एंजॉय कीजिए। तो आइए अब हम आते हैं midcap निफ्टी पे। तो midcap निफ्टी में देखिए अभी भी 200 का एमए दूर है, इसका 200 एमए अभी रह गया, तो इसमें अभी गिरावट बाकी है और गिरावट और ज़्यादा हो सकती है। पर यह है कि अब ये ज़्यादा वॉलेटाइल रहेगी क्योंकि निफ्टी बैंक निफ्टी का 200 एमए आ चुका है। अगर वो रिकवर हुए तो ये कहीं ना कहीं ये भी रिकवर होगी midcap निफ्टी। पर ये नहीं है कि इसका 200 एमए हिट ना हो, ये भी कहीं ना कहीं अट्रैक्ट रहेगी 200 एमए की ओर। कोई, क्योंकि कई लोगों ने टारगेट 200 एमए ही रखा होता है सेलिंग का, तो वो बार बार सेल ऑन राइज भी कर सकते हैं। तो ये सेल ऑन राइज कहाँ तक रहेगा? 12,200 तक। जब तक 12,200 के नीचे नीचे है तो सेल ऑन राइज रहेगा, बार बार यहाँ से मार्केट गिर सकती है। Midcap निफ्टी स्पेशल और कहाँ तक? 200 एमए। 200 एमए कहाँ पे है? 11,867। पेन क्रिएट कहाँ होगा? नीचे की ओर 11,980 के नीचे। फिर जाकर ये 11,945 और 11,870 आपको दिख सकते हैं। ध्यान रहे अगर बाय चांस 12,320 जो आज का हाई है अगर ये क्रॉस हो गया तो ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग भी बन सकती है, जिसमें आपको बारह छः सौ, बारह सात सौ तक के ऊपर के लेवल आपको नज़र आ सकते हैं। इसके अलावा finnifty में अगर देखें तो finnifty का भी 200 एमए भी दूर है, 22,669। तो जिनका टारगेट देखो बड़े बड़े जो एच एन आई है, अगर उनके उन्होंने सोच रखा है कि हमने 200 एमए इसका हिट कराना है, तो कहीं ना कहीं सेलिंग अभी भी इसमें रहेगी। पर ध्यान रहे आपने प्राइस एक्शन को फॉलो करना है। प्राइस एक्शन क्या कहता है कि अगर 23,320 क्रॉस हुआ तो शॉर्ट कवरिंग बन सकती है, ऊपर के 420, 520 और 630 आपको दिख सकते हैं। नीचे की ओर अगर 2890 टूटा तो एक भारी गिरावट आपको दिख सकती है जो आपको 200 एमए की ओर खींच के लेकर जा सकती। अब आते हैं गोल्ड पे। तो गोल्ड में अगर आप देखें तो गोल्ड यहाँ कंसोलिडेट होना शुरू हो गया, तो मुझे लगता है कि अब ये इसी एरिया में कंसोलिडेट होगा 21,910 टू 22,200 के बीच में। और उसके अलावा अगर हम सेंसेक्स में आए तो सेंसेक्स ने भी अपना 200 एमए हिट कर दिया है, लगभग नज़दीक ही है, 77,393 पे है और 77,690 पे इसकी क्लोजिंग आई, मतलब 300 पॉइंट का भी छोटा सा फ़र्क है। तो उस 300 पॉइंट के फ़र्क को कंप्लीट, 300 नहीं 200 पॉइंट का फ़र्क है, तो या तो वो 200 पॉइंट कल हिट करेगी नीचे डाउन की ओर और फिर 200 एमए से सपोर्ट लेगी, या फिर यहाँ से भी सपोर्ट लेकर जा सकती है। ध्यान रहे इसकी शॉर्ट कवरिंग 79,200 के ऊपर ही बनेगी, वरना नीचे 76,952, 76,952, 77,400, ये सारा का सारा एरिया सपोर्ट का काम करेगा। तो ये था price action Sensex, gold, finance, finnifty और midcap NIFTY का। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।